इस लाइव क्लिनिक को लाइक कर दीजिए। जितने भी दर्शक जुड़ते जा रहे हैं, जैसे कि मैं देख रहा हूँ अभी तो काफी कम लोग ही जुड़े हैं, जैसे जैसे आप लोग मुझसे जुड़ते जाएंगे लाइक कर दीजिए क्लिनिक को, और मैं आप लोगों के तुरंत ही जवाब देने की कोशिश करूंगा। आप लोगों के तुरंत ही जवाब देने की कोशिश। तो चलिए, जैसे जैसे मेरे पास क्वेश्चंस आते रहेंगे मैं आप लोगों के जवाब देता हूँ। हम्म, अभी कोई क्वेश्चन नहीं आया है तो मैं वेट कर रहा हूँ। अभी एक्चुअली एकदम शार्प टू ओ क्लॉक मैंने डाल दिया था कि दो बजे आऊंगा मैं। वरुण गोयल जी लिखते हैं, स्लीप एपनिया का ट्रीटमेंट बताइए। वरुण जी, अगर आपको स्लीप एपनिया का ट्रीटमेंट चाहिए तो होम्योपैथी में स्लीप एपनिया का बहुत अच्छा एक ट्रीटमेंट आता है। स्लीप एपनिया जो बीमारी है दोस्तों, नॉर्मली मैं आपको बता दूं कि स्लीप एपनिया अक्सर उन्हीं लोगों को होता है जिनका वेट ज़्यादा हो या जिनको अंडरलाइंग डिजीज हो कोई, राइट। तो स्लीप एपनिया से अगर रात को सोते सोते एकदम से आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, सफोकेट करके आप अचानक से साफ सांस नहीं ले पाते हैं और अचानक से आप उठ जाते हैं, तो आप ले सकते हैं स्लीप एपनिया के लिए पेसिफ्लोरा मदर टिंचर के साथ साथ ब्लाटा ओरिएंटेलिस मदर टिंचर, दोनों की पांच पांच बूंदे आधे कप पानी में दिन में तीन बार, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। स्लीप एपनिया बहुत एक मान के चलिए एक जानी मानी दवा है होम्योपैथी में जो बहुत अच्छा काम करती है। अ, एक सेकेंड दोस्तों, थोड़ा सा। तो स्लीप एपनिया के लिए पैसिफ्लोरा ब्लाटा ओरिएंटेलिस की पांच पांच बूंदें मिक्स करके दिन में तीन बार लें, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट, अब हम अब चलते हैं अगली बीमारी की तरफ। एक डिटेल्ड वीडियो बना दीजिए। जी जरूर बनाएंगे स्लीप एपनिया पे, जो मैं कोशिश करता हूं कि अगला वीडियो स्लीप एपनिया पे ही लेकर आऊं। नेक्स्ट, अब हम अब चलते हैं, हम्म, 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 अगला वीडियो है, अरविंद पांडे लिखते हैं, सर चौदह एम एम का स्टोन है लेफ्ट किडनी में, पीरियड्स के टाइम बहुत पेन और गैस बनती है, प्लीज मेडिसिन बताइए। अरविंद जी, चौदह एम एम का स्टोन है अगर लेफ्ट किडनी में, थोड़ा बड़ा स्टोन है, आप एक काम कीजिए, बर्बेरिस वुल्गेरिस नाम का एक मदर टिंचर आता है, वो खरीद लीजिए, बर्बेरिस वुल्गेरिस, और उसकी आप दस दस बूंदे आधे कप पानी में डाल के दिन में तीन बार पीजिए, बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। इसके साथ साथ एक और मेडिसिन है जिसका नाम है कार्डुअस मेरियानस, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दो दो बूंदे कार्डुअस मेरे, उसका ही मदर टिंचर ले लीजिए, उसकी भी पांच पांच बूंदे आधे कप पानी में डाल के पीजिए दिन में तीन बार, तो गैस भी नहीं बनेगी, स्टोन भी घटेगा और बर्बेरिस से किडनी का स्टोन भी घटेगा। नेक्स्ट हम अब चलते हैं अगला जो है, एक सेकंड दोस्तों, हम्म, हम्म, हम्म।
तो नेक्स्ट नेक्स्ट हम क्वेश्चन लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुभम चंद्र सुभाष चंद्रा जी का। वो लिखते हैं, पेट में एसिड बहुत बनता है, दांत भी खट्टे हो जाते हैं, ठंडा खाने पर सर्दी हो जाती है और गर्म खाने पे पेट में जलन होती है। तो ऐसे में आप एक मेडिसिन आती है होम्योपैथी में जिसका नाम है हाइड्रेस्टिस कैनाडेंसिस। हाइड्रेस्टिस कैनाडेंसिस की थर्टी पोटेंसी की चार चार बूंदे आधे कप पानी में दिन में दो बार लें, सुबह लें और शाम को लें, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्रांत सिंह जी लिखते हैं, सर प्लीज हेयर फॉल के लिए बेस्ट मेडिसिन बताइए। विक्रांत जी, हेयर फॉल के लिए बेस्ट मेडिसिन आती है जेबरेंडी मदर टिंचर। बहुत अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट्स हैं जेबरेंडी मदर टिंचर के। दस दस बूंदे आधे कप पानी में दिन में तीन बार लीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं, आ, आ, मीरा श्रीवास्तव लिखती हैं, मीरा श्रीवास्तव लिखती हैं, एक सेकेंड, मीरा श्रीवास्तव लिखती हैं, मेरे फेस पर दाग हैं। अगर आपके फेस पे दाग हैं तो बर्बेरिस एक्विफोलियम नाम का एक मदर टिंचर आता है, उसको आप उसकी दस बूंदे आधे कप पानी में डाल के दिन में तीन बार पियेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों सभी दर्शकों से गुजारिश है, जितने भी पेशेंट्स हैं, जो भी क्वेश्चन, सबसे गुजारिश है कि इस लाइव क्लिनिक को लाइक करें। मैं देख रहा हूं लगभग चालीस पचास लोग देख रहे हैं, कम से कम चालीस पचास लाइक तो मिलने ही चाहिए। जो नए लोग जुड़े हैं मुझसे, वो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं। जो नीचे लाल कलर, कलर का बटन है उसको जरूर दबा दीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए कि जैसे ही मैं लाइव आऊं आप लोगों को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। दोस्तों नेक्स्ट टाइम आप चलते हैं, अगला जो आ, अगला क्वेश्चन है वो आ, मी, आ, सुदीप रॉय लिखते हैं, good afternoon. Good afternoon Sudeep Roy ji, good afternoon. Ashmit Kaur लिखते हैं, सर आपने मेरे बेटे के लिए कैल्केरिया कार्ब दे दी थी for excessive sweating in hand and feet, I have given him for seven days, for how many days this medicine to continue. ठीक है, आप पंद्रह दिन और कंटिन्यू रखिए अश्मित कौर जी। उसके बाद वरुण गोयल लिखते हैं, मेरे एस जी पी टी की S G P T one one value आई है। देखिए एस जी पी टी आपका काफी बढ़ा हुआ है, हो सकता है फैटी लीवर हो, तो उसको कम करने के लिए होम्योपैथी में एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदे दिन में तीन बार लीजिए, रेगुलर कम से कम दस से पंद्रह दिन तक, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट अब हम चलते हैं, अगला अ, अगला जो क्वेश्चन है वो है, हम्म, अगला क्वेश्चन है कृष्ण कुमार यादव का, लिखते हैं फंगल इन्फेक्शन। देखिए फंगल इन्फेक्शन, दाद, खुजली, इन सब पे मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो जाके देख लीजिए, ज्यादा बेटर रिजल्ट मिलेंगे आपको। बाकी आप सल्फर थर्टी की दो बूंदे रोज एक बार मॉर्निंग में उठते ही खाली पेट ले सकते हो, कम से कम एक हफ्ते के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बाकी मसीउर रहमान लिखते हैं, सर मेरे दान दाहिने कंधे में दर्द रहता है हमेशा। अगर दाहिने कंधे में दर्द रहता है यानी कि राइट शोल्डर में अगर पेन है तो उसके मल्टीपल रीजन हो सकते हैं। हो सकता है कि आपको फ्रोजन शोल्डर हो या आपको सर्वाइकल हो, दोनों ही केस में रस्टॉक्स बहुत अच्छा काम करेगी। रस्टॉक्स थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदे आधे कप पानी में डाल के ले लीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट अब हम चलते हैं, सलीम अंसारी लिखते हैं, सर फिस्टुला का इलाज बताइए, ऑपरेशन तीन टाइम करवाया है लेकिन कोई रिलीफ नहीं आया है। अगर आपने ऑपरेशन कराया फिर भी आपको रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, रिलीफ नहीं आया, तो फिस्टुला पे मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, जाइए मेरे चैनल पे वो वीडियो देखिए, आपको बहुत अच्छे उससे नॉलेज भी मिलेगी और आपको बेटर दवाइयां भी मैंने उसमें बता रखी है। बाकी पाइनिया मदर टिंचर आता है, दस बूंदे दिन में तीन बार लीजिए, बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, अर्जुन लिखते हैं, सर मेरी मम्मी के फिशर की प्रॉब्लम है, उनके लिए, मेरी मम्मी को फिशर की प्रॉब्लम है, उनके लिए कोई मेडिसिन बताइए। और मैंने आपके बताए अनुसार lecithinum three X agnus castus selenium three F market से लाए हैं, इन सब दवाइयों को किस समय लूं? सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ले लो। बाकी अगर फिशर की प्रॉब्लम है तो एसिड नाइट्रिकम ले लीजिए अपनी मदर के लिए, दो दो थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदे दिन में तीन बार ले लीजिए। मीना शाह लिखते हैं, सर हेड में पेन होता है, सर दर्द के लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, सर में दर्द है तो बेलोडोना मदर टिंचर आप ले सकते हैं, पांच पांच बूंदे दिन में तीन बार। नेक्स्ट अब हम चलते हैं दोस्तों, बीके बीके चौहान लिखते हैं, सर नाइट फॉल की कोई अच्छी मेडिसिन बताइए। सिलीनियम नाम की एक दवा आती है, बहुत अच्छी मेडिसिन है नाइट फॉल की, सिलीनियम थर्टी पोटेंसी। नेक्स्ट अब चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अमर यादव लिखते हैं, सर जी मेरे गल, मेरे को गले के नीचे मेड हुई, उसके लिए कोई मेड हुई का क्या मतलब है ये नहीं पता मुझे, थोड़ा नॉर्मल भाषा इस्तेमाल कर लिया करो। बाकी अश्मित कौर लिखते हैं, कोई भी गर्म तासीर वाली चीज से गला खराब हो जाता है। गर्म तासीर वाली चीज से अगर आपका गला खराब हो रहा है तो परेशान मत होइए, होम्योपैथी में बहुत अच्छी रेमेडीज आती हैं ऐसी सिचुएशंस पे काबू पाने के लिए। आप एक काम कीजिए, एक बहुत अच्छी होम्योपैथी में मेडिसिन आती है, इसका नाम है इग्नेशिया। इग्नेशिया थर्टी पोटेंसी, दो बूंदे सुबह शाम सुबह शाम लें, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक और एक, एक क्वेश्चन है, कूना प्रधान लिखते हैं, हेलो सर, हम कैसे जानें ऑस्टियोआर्थराइटिस रूमेटॉइड आर्थराइटिस में फर्क? देखिए ऑस्टियोआर्थराइटिस एज के साथ होता है, यंग में नहीं होता, और रूमेटॉइड आर्थराइटिस यंग लोगों की बीमारी है। आपकी उम्र 25 साल है, 30 साल है, 35 साल है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस अगर जॉइंट्स में पेन रहता है तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो सकता है। ब्लड टेस्ट से, और अगर ऑस्टियोआर्थराइटिस है वो विद एज होता है, 50 साल 55 साल ऐसे लोगों में ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में गांठें नहीं होती हैं शरीर में, इसमें गांठें होती हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस में। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में ब्लड टेस्ट हम, हम जब करवाते हैं तो C R P, E S R ये सब बढ़े हुए आते हैं।
सी रिएक्टिव प्रोटीन हो गया, ई एस आर हो गया, एरिथ्रो, एरिथ्रोसेडिमेंटेशन रेट हो गया, ये सब बढ़े हुए आते हैं। साथ साथ आर ए फैक्टर भी पॉजिटिव आ जाता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में ये सब चीजें नहीं होती हैं, ठीक है ना। ई एस आर फिर भी बड़ा हो सकता है, लेकिन एज सच बाकी सब चीजें नहीं होती हैं। तो एज रिलेटेड है, अगर एज ज्यादा है, जोड़ों में दर्द है तो ऑस्टियो हो सकता है। रूमेटॉइड यंग एज है और हाथों में सवेरे उठते हैं तो अकड़न लगती है, मुट्ठी ठीक से बंद नहीं होती है। बाकी दोस्तों मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, अगर रूमेटॉइड आर्थराइटिस पे आपको वीडियो चाहिए तो मैं बनाता हूँ आप लोगों के लिए। बहुत लोगों को परेशानी है रूमेटॉइड आर्थराइटिस की और ऑस्टियो आर्थराइटिस की भी, तो मैं सोच रहा हूँ दोनों पे एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों को बड़ी हेल्प मिलेगी। डिटेल में उसमें समझाऊंगा कि ट्रीटमेंट कैसे होगा ऑस्टियो का भी और इसका भी, रूमेटॉइड आर्थराइटिस का भी। तो नेक्स्ट अब हम चलते हैं। जो भी दर्शक, एक सब लोगों के लिए सूचना है कि जो भी दर्शक कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं तो मैंने एक बार मेरे चैनल पे जाके चेक कर लें। अगर आपको यहाँ जवाब नहीं मिलता तो हो सकता है मैंने वीडियो बना रखा हो उस बीमारी पे, वो वीडियो चेक कर लें, आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा वहां से। जो ऑनलाइन ट्रीटमेंट लेते हैं, हम all over world treatment provide करते हैं, सब जगह हिंदुस्तान में तो दवाइयां पहुंचाते ही हैं, हम सब जगह मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं, treatment proper all over world हम देते हैं मरीजों को। जहां भी मरीज है बस हमें कांटेक्ट करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया हुआ है उस पर आप WhatsApp पे मैसेज छोड़ दीजिए, हम आपको ऑनलाइन ट्रीटमेंट, और उसमें पूरा ऑनलाइन ट्रीटमेंट को बाकायदा पूरा प्रोसीजर भी लिखा हुआ है, उसे भी पढ़ लीजिएगा। जो लोग ट्रीटमेंट चाहते हैं ऑनलाइन, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेकआउट कीजिए। आगे चलते हैं। दीप, दीप्ति भारत दास लिखती हैं, hello doctor, 41 female suffering from stomach problem, पता नहीं गला बहुत सूखा रहता है, नॉट फीलिंग गुड, बहुत एसिडिटी होता है, स्टमक हैवी रहता है। हो सकता है फैटी लीवर हो, ये भी हो सकता है आपको माइल्ड गैस्ट्राइटिस हो उसके चलते हो रहा हो। तो आप एक काम कीजिए, एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है chenopodium, sorry sorry not chenopodium, chelidonium. Chelidonium mother tincture की पांच पांच बूंदे आधे कप पानी में डाल के दिन में 3 बार पीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट अब हम अब चलते हैं अगली <clears throat> अगला जो हमारा जुबेर खान लिखते हैं, सीमन निकलने के बाद बहुत कमजोरी महसूस होती है, तो एसिड फॉस ले लीजिए, बहुत अच्छी दवा है। एसिड फॉस 30 पोटेंसी, दो दो बूंदे दिन में 3 बार, 15 दिन के लिए बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। वरुण गोयल लिखते हैं, टॉन्सिल्स बहुत बड़े हुए, बड़े हो चुके हैं और व्हाइट स्टोन्स भी कभी-कभी आते हैं। देखिए वो यानी कि आपको क्या है, फॉलिकुलर टॉन्सिलाइटिस ठीक होता है और वहां जो पस है वो हार्ड हो जाती है और इसी के चलते वो दिक्कत हो रही है। उसके मुंह से, मुंह से भी बड़ी बदबू आती है टॉन्सिल्स में। तो टॉन्सिलाइटिस पे मैंने से मैंने वीडियो बना रखा है, बट आप एक काम कीजिए, होम्योपैथी में एक दवा आती है, बराटा का नाम है उस दवा का, 30 पोटेंसी, दो दो बूंदे दिन में 3 बार, 20-25 दिनों के लिए लें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, मलय बंदोपाध्याय लिखते हैं, टीचर हॉर्सनेस ऑफ वॉइस है, व्हाट टू टेक। अगर हॉर्सनेस ऑफ वॉइस है तो आप एक काम कर सकते हैं, एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है अर्जेंटम मेटालिकम, बहुत अच्छी मेडिसिन है। You can take argentum metallicum in 30 potency, two two drops 3 times daily, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। You can take this medicine like around 15 days, you know. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अश्मित कौर लिखते हैं, medicine for chronic constipation. Chronic constipation nux vomica 30, दो दो बूंदे दिन में 3 बार, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
सी के राजेंद्र नायर लिखते हैं, किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है। किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है तो लिख तो देते कि कौन सी प्रॉब्लम है, स्टोन है, नेफ्रोटिक सिंड्रोम है, नेफ्राइटिक सिंड्रोम है, अक्यूट रीनल फेलियर है, क्रॉनिक रीनल फेलियर है, क्या है ये तो बताते कम से कम। नेक्स्ट चलते हैं, मारुति सुतर लिखते हैं, Maruti Sutar homeopathic physician, sir clinic setup कैसे करना है? देखिए मा, मा, मारुति सुतर जी, क्लिनिक सेटअप करने के लिए बस कॉन्फिडेंस होना चाहिए और नॉलेज पूरी होनी चाहिए। अगर नॉलेज पूरी है तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ क्लिनिक ओपन करेंगे, सब कुछ ठीक रहेगा। <laughs> नेक्स्ट चलते हैं, बीके चौहान लिखते हैं, सर नाइट फॉल की कोई अच्छी, ये बता दिया मैंने। कमल पालीवाल लिखते हैं, सर जी कैल्शियम के लिए होमियो कैल टैब सही है या कैल्केरिया फॉस? सीकेडी पेशेंट के लिए एलोपैथिक डॉक्टर ने कैल्शियम कार्बोनेट के लिए बोला है पर एलोपैथिक लेना नहीं। मैं आपको बता दूं, कैल्शियम सप्लीमेंट्स एलोपैथी होम्योपैथी नहीं होते हैं, तो प्लीज इस बात को समझिए। सप्लीमेंट सप्लीमेंट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूं कि आपको चार ग्लास पानी पीना है तो क्या पानी एलोपैथिक है? नहीं है ना। तो रोटी खाने को मैं बोलूं कमजोरी है तो क्या रोटी एलोपैथिक है या होम्योपैथिक है? ये सप्लीमेंट्स होते हैं। सप्लीमेंट्स एलोपैथी होम्योपैथी में नहीं होते हैं। आप सप्लीमेंट आयरन की सप्लीमेंट दे सकते हैं, ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आप शेलकॉल कैल्शियम कार्बोनेट ले सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। कोई कमी है ऊपर से ले सकते हो। हाँ, antibiotic, anti antibiotic, pain killer और बाकी और बहुत सारी एंटी एलर्जिक दवाइयां एलोपैथी होम्योपैथी हो सकती हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, खुर्शीद आलम लिखते हैं, सर मुझे यूरिथ्रा स्ट्रक्चर है, इससे होम्योपैथी, मैंने स्ट्रक्चर पे वैसे वीडियो बना रखा है। बाकी क्लेमेटिस थर्टी नाम की एक दवा आती है, क्लेमेटिस थर्टी, दो दो बूंदे दिन में तीन बार, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट अब हम चलते हैं दोस्तों, आज का आखिरी क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ रहे हैं अब आगे। जितने भी दर्शक जुड़े लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ऑनलाइन ट्रीटमेंट के लिए डिस्क्रिप्शन में डिटेल से चेकआउट कर लीजिए। लास्ट क्वेश्चन अब हम लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है योगेंद्र मराठे जी का लेते हैं। गुड आफ्टरनून सर, होम्योपैथी की पेरेंट मेडिसिन एंड सिरप के ऊपर volume by volume, okay okay, weight by volume and HIP लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या होता है? देखिए, जो भी ये चीजें वेट बाय वॉल्यूम, जो भी चीज में अल्कोहल होता है उसको वॉल्यूम बाय वॉल्यूम देखते हैं कि कितना प्रतिशत उसमें पानी है, कितना प्रतिशत अल्कोहल है, ये चेक करने के लिए देखते हैं। ऐसे ही कितना वेट, कुछ चीजें सॉलिड में होती हैं तो वेट उसका नापा जाता है, कितना वेट किसी चीज का और कितना वॉल्यूम किसी उसमें अल्कोहल का है। तो अल्कोहल तो हमेशा वॉल्यूम में ही नापा जाएगा क्योंकि लिक्विड है, सॉलिड नहीं होता। जो सॉलिड सब्सटेंस उसमें डालते हैं वो वेट भी हो सकता है, जैसे सिरप्स में चीनी ऐड करते हैं या और कोई, तो उसको वेट में ऐड किया जाता है, बाद में भले ही उसको डिसॉल्व कर लिया जाए, शुरुआत में तो वो वेट ही होता है। तो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम उसमें अल्कोहल और वाटर का परसेंटेज होता है। अगर 90% है तो 90% से प्योर अल्कोहल है, 10% ही वाटर है, ठीक है, तो इसलिए ऐसा लिखा जाता है। और जो एचपीआई है उसका मतलब है ये फार्माकोपिया, homeopathic pharmacopoeia of India, homeopathic pharmacopoeia of India जो है, ये एक जो हमारी रिसर्च जो होती है वो एक किताब है। इस किताब के हिसाब से उसमें गाइडलाइंस हैं कि आपको होम्योपैथिक दवाइयां कैसे बनानी है, तो उस किताब को बोलते हैं होम्योपैथिक फार्माकोपिया ऑफ इंडिया, ये मतलब है। चलिए, आशा करता हूं दोस्तों आज का लाइव क्लिनिक आप सभी दर्शकों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए और अपने क्वेश्चंस कमेंट बॉक्स में भी टाइप कर दीजिए। बाकी इंतजार कीजिए, एक आध दिन में मेरा नया वीडियो आएगा। बाकी वीडियोस में अभी रिसेंट में मैंने टाइफॉइड पे वीडियो बनाया है, मैंने डैंड्रफ पे वीडियो बनाया है, डार्क सर्कल्स पे वीडियो मैंने बना लिया है और माइग्रेन और एलोपीशिया पे तो वीडियो बनाए हैं। सभी लोग वो वीडियोस जाके देखें और आने वाले समय में मैं हर एक दो दिन, एक दो दिन में आप लोगों से लाइव भी मिलूंगा या लाइव नहीं मिलूंगा तो उस दिन आपको वीडियो जरूर मिल जाएगा रात तक। तो दोस्तों आप लोगों से मिलना और आप लोगों से लाइव क्लिनिक में चैट करना बड़ा अच्छा लगा। फिर मिलते हैं कल परसों, जब भी मैं लाइव आऊंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए बेल आइकन पे क्लिक दबाए रखिएगा कि जैसे ही मैं लाइव आऊं तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। ट्रीटमेंट लेना हो तो डिस्क्रिप्शन में जाके जो मैंने डिटेल्स डाली हुई उनको चेकआउट कर लीजिए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। नमस्ते, वंदे मातरम, जय हिंद।